Hello dear students, parivartan classes पर एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। Polytechnic से रिलेटेड हम लोग पढ़ रहे थे फिजिक्स, तो फिजिक्स में यहाँ गति से रिलेटेड हम पढ़ेंगे दूरी और विस्थापन में अंतर, चाल और वेग में अंतर। ये आप लोग कक्षा आठ से ही पढ़ते आ रहे हैं, तैयार तो होगा ही, एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो देखिए, दूरी क्या होता है? किसी गतिमान वस्तु द्वारा तय किए गए रास्ते की लंबाई को दूरी कहते हैं, और ये जो न्यूनतम दूरी होती है उसी को विस्थापन कहते हैं। जैसे मान के चलते हैं यहाँ से ये स्थिर बिंदु है, तो स्थिर बिंदु से ये आए चार किलोमीटर पूरब की ओर और, और फिर उत्तर की ओर तीन किलोमीटर गए, ठीक है। तो ये पहले पूरब की ओर आए, फिर किधर? उत्तर की ओर, ठीक है। तो प्रारंभिक स्थिति से ये अंतिम स्थिति के बीच की ये जो न्यूनतम लंबाई होगी इसको क्या कहेंगे? विस्थापन। और ये कुल लंबाई कितनी हो गई? सात, और ये दूरी कितनी हो जाएगी? सात, ठीक है ना। कुल रास्ते की लंबाई जो होती है वो क्या होती है? वो दूरी होती है। दूरी कितनी होगी यहाँ? सात, और विस्थापन कितना होगा? पाँच, ठीक है। अच्छा, ये पांच आया, कैसे पांच आया यहाँ पे? पाइथागोरस प्रमेय से। अच्छा, पाइथागोरस प्रमेय क्या है? नींद आ रही है? पाइथागोरस प्रमेय बताओ। समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, या कह लीजिए कि कर्ण का वर्ग बराबर लंब वर्धन आधार का वर्ग, जान ही रहे। चलिए, अच्छा, यहाँ से आप लोग बताइए दूरी और विस्थापन। ये एक फिगर हम बना रहे हैं, ये चला पहले पूरब की ओर दो किलोमीटर, ठीक, देखते हैं कौन पहले बताता है। फिर ये आया उत्तर की ओर पाँच किलोमीटर, ठीक, फिर आया तीन किलोमीटर पश्चिम की ओर, ठीक, कितना आया? तीन किलोमीटर पश्चिम की ओर। फिर आया दक्षिण की ओर पाँच किलोमीटर, कितना? पाँच किलोमीटर। चलिए अब बताइए यहाँ पर दूरी कितनी होगी, विस्थापन कितना होगा? ठीक, चलो बताओ, कौन बताएगा? बताइए उज्जवल, बताओ दूरी कितनी होगी, कितनी दूरी चला? ये ये पाँच किलोमीटर है, ठीक।
पंद्रह किलोमीटर।
पंद्रह कैसे आया?
सभी को जोड़ने पर।
सबको जोड़ने पर। ये पंद्रह देखिए, ये पाँच दो सात, सात तीन दस पाँच, पंद्रह किलोमीटर, ये दूरी हो गई। अब विस्थापन कौन बताएगा कितना होगा?
देखिए अंतिम स्थिति ये है, प्रारंभिक स्थिति ये है, तो यही जो न्यूनतम लंबाई होगी इसी को तो विस्थापन कहेंगे, है ना। अब ये कितनी है देखिए, पहले दो इधर आया, पांच ऊपर, तीन इधर, फिर पांच ये, तो जितना इधर गया उतना वापस लौट के भी तो आया है, इसी सीध में फिर आ गया, है ना। तो दो इधर आया था, वापस कितना गया था, तीन, ये वापस तीन गया था ना, तो ये कितना बन गया, एक किलोमीटर। समझ में आया नहीं आया? तो विस्थापन कितना हो गया, एक किलोमीटर। ठीक, चलिए अब इन दोनों में अंतर हम लोग क्रम से समझ लेते हैं। तो पहला अंतर तो परिभाषा ही हो जाएगा, है ना। किसी गतिमान वस्तु द्वारा तय किए गए रास्ते की लंबाई को क्या कहते हैं, दूरी कहते हैं। और गतिमान वस्तु के प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। अच्छा, ये दूरी जो है ये केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दूरी को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, और विस्थापन को व्यक्त करने के लिए परिमाण और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, यही ना। और दूरी जो है इसमें से बताइए कौन सदिश राशि कौन अदिश राशि है? दूरी, दूरी अदिश राशि है और विस्थापन सदिश राशि। बहुत बढ़िया। अच्छा, इसमें से देखिए कौन धनात्मक ऋणात्मक शून्य तीनों हो सकता है। विस्थापन जो है ये धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है, है ना। अच्छा, शून्य कब होगा? शून्य कब होगा विस्थापन? जब जहां से चले हैं, हाँ, घूम करके वहीं फिर से आ जाएं तो क्या होगा, विस्थापन शून्य हो जाएगा। अच्छा, विस्थापन ऋणात्मक कब होगा? हाँ हाँ ठीक है, मान लीजिए जिस दिशा में गए हैं उसी के विपरीत दिशा में चले जाएं कुछ दूर ना, तो क्या हो जाएगा, ऋणात्मक हो जाएगा विस्थापन। चलिए, और दूरी जो है ये बताइए, यह धनात्मक ऋणात्मक शून्य में से क्या हो सकती है? धनात्मक हो सकती है कि नहीं? दूरी जो है धनात्मक हो सकती है, ऋणात्मक, दूरी ऋणात्मक कैसे होगी? जहां हो वहीं हो, उसके विपरीत जाओगे तो फिर दिशा की आवश्यकता हो जाएगी, है ना, तो वो तो विस्थापन हो जाएगा। तो दूरी जो है वो वो धनात्मक होती है, ठीक है। और शून्य नहीं होगा। दू अच्छा, शून्य क्यों नहीं होगा? क्योंकि एक जगह से दूसरे जगह अगर चले गए, है ना, गए तो कुछ ना कुछ दूरी तो हो ही जाएगी, है कि नहीं? और अगर नहीं गए, वहीं बैठे हो, वहीं बैठे हो तो स्थिर हो, है कि नहीं? स्थिर हो, स्थिर हो तो दूरी जो है कोई मतलब नहीं। तो ये जो है दूरी केवल धनात्मक होती, शून्य और ऋणात्मक नहीं होती, ठीक है। चलिए, और इसके बाद इसमें से एक पथ की लंबाई पर निर्भर करता है, एक नहीं निर्भर करता। ये बताओ कौन पथ यानी रास्ते की प्रकृति पर, लंबाई नहीं, रास्ते की प्रकृति पर कौन निर्भर करता है, कौन नहीं निर्भर करता। दूरी रास्ते की प्रकृति पर निर्भर करता है कि नहीं करता है? दूरी, दूरी चलिए बहुत बढ़िया।
करता है।
और ये आपका क्या विस्थापन, विस्थापन ये रास्ते की प्रकृति पर निर्भर निर्भर करता है। ठीक, चलिए ये हो गया। अच्छा, इसके अलावा और क्या है इसमें? मात्रक, दोनों के मात्रक भी समझ लीजिए। क्या होता है मात्रक दूरी का?
मीटर।
दूरी को मीटर में नापते हैं। अच्छा, विस्थापन को उसको भी मीटर में।
मीटर।
तो ये दोनों है, दोनों के मात्रक सेम हो जाएंगे। ठीक है, चलिए एकदम सेम इसी प्रकार से बिल्कुल यही है चाल और वेग में अंतर। ठीक है, तो चलिए अब चाल और वेग में इसी प्रकार समझ लीजिए क्या होगा। देखिए, दूरी एकांक समय में तय किए गए चल, तय की गई कुल दूरी को, कुल दूरी को चाल कहते हैं।
कुल
ठीक है, एकांक समय में तय किए गए कुल दूरी को चाल कहते हैं और एकांक समय में तय किए गए कुल विस्थापन को वेग कहते हैं।
वेग या वेग परिवर्तन की दर को विस्थापन परिवर्तन की दर।
हाँ, विस्थापन परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं और दूरी परिवर्तन की दर को चाल कहते हैं। ठीक, चलिए परिवर्तन की दर जिस बटे में समय रहता है तो परिवर्तन की दर हम लोग कहते हैं। ठीक है, अब इन दोनों में से कौन सा सदिश है कौन अदिश राशि है? चाल अदिश राशि है और विस्थापन सदिश राशि है। और चाल को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है और, और वेग को व्यक्त करने के लिए परिमाण और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो इसमें से कौन, ठीक उसी प्रकार से सब हैं। अब इन ये चाल जो है ये धनात्मक ऋणात्मक शून्य में से क्या हो सकता है? चाल, चाल केवल धनात्मक हो सकती है, ऋणात्मक और शून्य नहीं हो सकती है। ठीक है, और दूसरी बात इधर वेग, वेग धनात्मक ऋणात्मक और शून्य तीनों हो सकता है, है ना, धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक और शून्य भी हो सकती है, यही ना। तो अच्छा, तो अगर पथ की प्रकृति भी उसी प्रकार से हो जाएगा, औसत चाल कितनी होती है ये बताइए। औसत चाल, औसत चाल बराबर कुल दूरी बटे कुल समय। ठीक है, औसत चाल अगर निकालना तो कुल दूरी बटे कुल समय। और अगला औसत वेग क्या होगा?
कुल
कुल विस्थापन बटे कुल समय।
कुल
तो बस इसी प्रकार से ये दोनों अंतर हो गए। अब इसमें हमको देखिए यहाँ गति से रिलेटेड एक चीज और यहाँ रिवाइज कर लेते हैं, न्यूटन के गति के नियम। न्यूटन के गति के तीनों नियम याद हैं। पहला क्या है? जड़त्व का नियम। जड़त्व का नियम क्या है?
कोई वस्तु
कोई वस्तु गतिमान अवस्था में गतिमान अवस्था में रहेगी, विरामावस्था में तो
यदि विरामावस्था में रहेगी जब तक कि उसको बाहर
बाह्य बल न लगाया जाए। चलिए ठीक है, तो पहला नियम तो सबको याद है। दूसरा बता दीजिए क्या है कि ये बल है ना, बल के से रिलेटेड क्या, किसी पिंड पर लगने वाला बल जो होता है,
उसके द्रव्यमान तथा उसमें उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है, क्रमानुपाती होता है।
बहुत बढ़िया, गुणनफल के बराबर होता भाई, ये बराबर है, ठीक ना। क्या किसी पिंड पर लगने वाला बल उस पिंड के द्रव्यमान और उसमें उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। अच्छा, त्वरण क्या होता है?
वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं।
की दर को त्वरण
वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, है ना। जैसे साइकिल से जा रहे हो या बाइक से जा रहे हो, चाहे जैसे जा रहे हो, एक समान चाल से जा रहे हो, स्पीड नहीं बढ़ा रहे हो, लगातार चलते जा रहे हो, तो बताइए त्वरण कितना होगा? शून्य होगा ना। वेग में अगर परिवर्तन होगा तो वही जो है त्वरण होता है। वेग परिवर्तन की दर को वेग में परिवर्तन बटे समय, है ना। तो वेग में परिवर्तन अगर नहीं कर रहे हो, एक समान चाल से जा रहे हो, हैं, तो क्या होगा? परिवर्तन शून्य हो जाएगा। परिवर्तन शून्य हो जाएगा, उसी की दर को त्वरण कहते हैं, त्वरण भी शून्य हो जाएगा। समझ गए? तो वेग में जब परिवर्तन होता है तभी त्वरण कुछ न कुछ उत्पन्न होता है। अच्छा, त्वरण इस प्रकार से भी होता है, कोई पिंड ऊपर फेंको तो क्या होगा? उसका वेग धीरे धीरे ऊपर जाने वेग बढ़ता है, घटेगा धीरे धीरे ना, तो घट करके ऊपर शून्य होगा, फिर नीचे गिरने लगेगा तब वेग बढ़ेगा।
बढ़ता जाएगा। घटता
तो ये बताइए कब धनात्मक त्वरण उत्पन्न हो रहा है, कब ऋणात्मक?
ऊपर जाते हुए ऋणात्मक, नीचे आते हुए धनात्मक।
हाँ, ऊपर ऊपर जाते हुए ऋणात्मक और नीचे जाते हुए आते हुए।
धनात्मक।
अच्छा, इसमें से एक को त्वरण कहते हैं, एक को मंदन। अब ये बताइए ऊपर जाने वाले को त्वरण कहेंगे या मंदन?
मंदन।
हाँ, और नीचे आ रहा है तो त्वरण। ठीक है, चलिए ये त्वरण हो गया। और दोनों नियम भी समझ में आ गया ना, याद कर लिए हो। तीसरा वाला बताइए, तीसरा नियम तो सब लोग जान रहे हैं, न्यूटन के गति का तीसरा नियम क्या है?
जब हम प्रतिक्रिया
क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम क्या है? जब हम
प्रत्येक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होती है। जब हम किसी वस्तु पर कोई बल लगाते हैं
हाँ प्र,
तो
तो वह वस्तु भी उतना ही बल हम लगाती है।
हमारे ऊपर, ठीक है। और कोई उदाहरण से समझाओ ये क्रिया।
जैसे जैसे हमने इनको धक्का दिया थे उनको भी धक्का देंगे।
हाँ जैसे, हाँ ये इसमें क्रिया प्रतिक्रिया, देखिए क्रिया प्रतिक्रिया प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है।
जैसे सर रॉकेट लॉन्च होता है,
हाँ, रॉकेट लॉन्च होता है, इसमें क्रिया प्रतिक्रिया का नियम बहुत बढ़िया।
जैसे नाव से जब हम
कैसे? हम्म, हम्म, ये रॉकेट बना दें, <laughs> बनेगा हमसे?
जी सर।
नहीं बन रहा है। चलो मान लो ऐसे जो है ये ऊपर जाएगा तो इसमें क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहाँ लग रहा है? कैसे?
सर जो इसमें धुआं निकलता है वो पृथ्वी से
अच्छा, ये नीचे की ओर बल लगाता है ना, अब इसी के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया ऊपर की ओर होती है, ठीक है। ये और कोई उदाहरण, जैसे किसी गेंद गेंदा को जो है कोई बॉल ले लेते हैं, है ना, उसको दीवार पर मारते हैं तो प्रतिक्रिया होती है ना, जितना तेज मारोगे उतना तेज वापस आएगा, यही ना। चलिए, तो न्यूटन के गति के नियम भी हो गया। अच्छा, तीनों नियम एक बार फिर से जल्दी जल्दी फटाफट रिवाइज कर लीजिए। क्या है पहला नियम? क्या है? जड़त्व का नियम। कोई वस्तु गति अवस्था में है तो विराम विरामावस्था में रहेगी तब तक
गतिमान
हाँ, कोई बाह्य बल न लगाया जाए, ठीक है। दूसरा नियम, किसी पिंड पर लगने वाला बल उसके द्रव्यमान त्वरण गुणनफल के बराबर होता है। क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। अच्छा, एक चीज और देखो, इसी प्रतिक्रिया बल के कारण ही हमको भार का अनुभव होता है। इसी के कारण किसका अनुभव होता है? भार का अनुभव। जैसे हमारे अंदर कुछ भार है, जैसे हम चल रहे हैं ना, तो कुछ ना कुछ बल लगा रहे हैं नीचे की ओर, हैं, तो नीचे की ओर बल लगा रहे हैं तो प्रतिक्रिया बल भी तो ऊपर की ओर कार्य करेगा। तो ये प्रतिक्रिया बल का अनुभव हम लगातार करते हैं, पता ही नहीं है। जब चलते हो तो प्रतिक्रिया बल का अनुभव कर रहे हो ना, और जब ये अनुभव लगता है कि हम नहीं कर पा रहे हैं, तब ही उसी समय भारहीनता का अनुभव होता है। जैसे ये कब होता है, ये बड़े वाले झूले पे झूले हो, वो वाला, तो इसमें जो है जब नीचे से ऊपर किए जाते हो डर लगता है, लेकिन उतना नहीं लगता ना। ये यहाँ डर क्यों लगता है? क्योंकि ये जो है भार बढ़ जाता है, प्रतिक्रिया बल ज़्यादा लगता है ना, नीचे की ओर बल ज़्यादा लगाते हो। अब जब ऊपर की ओर एकदम पहुंच गए, सबसे ऊपर की ओर ना, डर कहाँ ज़्यादा लगता है? यहीं ना, जब नीचे आने लगता है तो वहीं ज़्यादा डर लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि लगातार प्रतिक्रिया बल का अनुभव करते हो, उस क्षण जो है वह प्रतिक्रिया बल कम हो जाता है, कम होने लगता है, है ना। तो लगता है कि भारहीनता का अनुभव हो रहा है, भार हमारी, हमारा कम हो रहा है, है ना। जैसे नीचे की ओर आ रहे हो तो नीचे के ये झूले बैठे हो, बल लगा रहे हो नीचे की ओर, प्रतिक्रिया बल कार्य कर रहा है। तो जब ये झूला खुद नीचे आ रहा है तो तुम्हारा बल कम हो जाता है, प्रतिक्रिया बल भी कम हो जाता है। तो लगता है कि हमारे अंदर भार नहीं है, तभी डर का अनुभव होता है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद जो है गति के तीनों समीकरण थोड़ा बता दीजिए हमको, हमको भी याद हो जाए। पहला समीकरण बताइए क्या है?
V बराबर u plus
V बराबर u plus A T, वाह भाई। दूसरा क्या है?
बराबर u t plus
U T plus
one
half A T square. और तीसरा है
v square
we square बराबर U square two A S.
U square
ये तीनों समीकरण हो गए। अच्छा, इसमें एक और है कि टीवें सेकंड में या एनवें सेकंड में चली गई दूरी अगर निकालनी तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है पता है? क्या होता है? टीवें सेकंड में ये होता है एस टी मतलब टीवें सेकंड में या एनवें सेकंड में समझ लीजिए। तो टीवें सेकंड ये होता है you plus, ठीक है, ये होता है two T minus one A और ये बटे में दो, ठीक। ये क्या होता है एनवें सेकंड में या कह लीजिए टीवें सेकंड में चली गई दूरी ना। तो इस पर आधारित न्यूमेरिकल हम लोग सॉल्व करेंगे अगले वीडियो में। अच्छा, एक चीज़ और देख लीजिए थोड़ा सा, इसमें कौन क्या है ये तो सबको पता है ना, थोड़ा बता दीजिए क्या होता है। यू क्या है?
प्रारंभिक वेग।
प्रारंभिक वेग v, अंतिम वेग a, त्वरण t, समय यस, दूरी।
अंतिम वेग। त्वरण। समय। दूरी।
अच्छा, ये त्वरण जो है ये दो प्रकार से होगा ना, जब बढ़ेगा और जब घटेगा। जब बढ़ेगा तो इसका मान क्या लिखेंगे, प्लस में, और जब कमी आएगी तो माइनस में रख लेंगे।
माइनस।
बस इतनी बात इसमें याद रखनी है, ठीक है। चलिए, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।